हेलो छात्रों इस वीडियो में हम आप लोग को संस्क्रीट के ब्यागरपति कठा का टोटल अब्जेक्टिव कोश्चन्स इस वीडियो में बताने वाले हैं आप सभी छात्र इस चेप्टर का टोटल अब्जेक्टिव कोश्चन्स बारी बारी से एके करके याद कले ना किमकि इस चप्टर से आपके फाइनल बूर्ट एक्जाम में बहुत ज़्यदा अफ्जेक्टिव कोश्चन पूछ जाता है ठीक है तो चलिए हम वीडियो का स्टार्ट करते हैं सबी लोग वीडियो को लाइक करते ना और डेली साम 6 बजे हमारे साथ आप लोग लाइब जूरिएगा किमकि डेली मैं साम 6 बजे लाइब आता हूँ और लाइब कलास चलाता हूँ ठीक है तो आप सभी छातर डेली साम 6 बजे हमारे साथ लाइब जूरिएगा और जो भी बंदा हमारा साथ पहली बार इस चैनल पर आये होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बैज आइकोन को प्रेस कर लेंगे और साम के साम 6 बजे डेली हमारा साथ लाइब आएंगे ठीक है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहला नमर प्रस्ट ने देखिए पहला नमर प्रस्ट ने कि हीतुपदेश किसकी रचना है हीतुपदेश किसकी रचना है तो आपका एंसर खान नमर सही हो जेगा नरायन पंडित नरायन पंडित का राचना है हीतुपदेश ठीक है और व्याक्रपदित कथा कि लेखक भी यही है एंसर आपका ए खान नमर सह योगा अगला कोंच ने ही तो पदेश काइसा ग्रंथ है लग अगर्वकर भ्यागरपति कथा आप लोग नहीं पढ़ हैंगे तो एक्षिलि इसका अंसर आप A, B, C, D में से कोई भी लगा सकते हैं देखेंगे तो नदी किनारे जंगल में तलाब के किनारे धान के खित में आप लोग ज़्यादा सूच आपका होगा कि जंगल में बाग जाता है तो जंगल में ठीक लगा देंगे लेकिन एक्ष्यल में इसका अंसर जंगल नहीं होगा बलकि तीन का सही अंसर क्या होगा तलाब के किनारे बाग तलाब के किनारे सोने का कंगन लेकर हाथ में बैठा हुआ था ठीक है अगला नमर प्रस्ण है कि बाग के हाथ में क्या था तो आप प्रस्ण आई गया कि बाग के हाथ में क्या था तो आप लोग कोश्च नमर चार का अंसर देना ए नमर ठीक है बाग के हाथ में सुने का कंगान था क्या था छात्रू सुने का कंगान था एंसर चार नमर का ए हो जेगा और तीन का अंसर क्या होगा सी नमर यानकी गा होगा ठीक है अगला प्रसन बाग कैसा थ बाग कैसा था बूड़ा था सक्त हीन था या फिर गलीत नख दंद था या फिर उप्यक सब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पांच का सही उतर आपका डी नमर होगा क्योंकि बाग तो एक्षिन में बूड़ा भी सा और साथ में मतलब की सक्त हीन भी यहन की सक्त साली भी a b c 3 तीन होगा एंसर क्या होगा बाग कैसा था तो बूड़ा भी था सक्त हीन भी था गलित नख दंद भी था एंसर आपका डी नमर सही होगा ठीक est कर लें अगरे प्रसन चठ था निमर देखिए तो चठ नमर प्रस्ता है कि अपने कु वन सेहीन कौन कहता था, अपने कु वन सेहीन बागी कहता था, बाल कहता कहता था कि मैं इवावस्ता में बोखोश सारे जानवरों को बाता था, या तक न टियाँ फ्रूर सब्सक्राइब कि बूढ़ा बाग सभी यह इसा समभ हो सकता है और वे इसाने सफ किसी पतिक ने जब मतलब की इन बातों को सूफा तो सूचा कि ऐसा भाग साई संबह को सकता है लेकिन, यह मतलब सौचा लेकिन फिर भी उसके पास जाने से डर रहा था लेकिन जब बूडबाग अपने को बताता था की कहता था कि मैं इव स्था में Käताता में बहुत सारे आगे यहाँ पर देखेए यह अगे हमाने की पर प्रियोजन किसके लिए नहीं है ते ध्यां किसके लिए छूपट दीजिएरth किचण में कौन फंस गया अंत में किचण में जाकर कौन पतीग फंस गया जब बूधा बाग के द्वारा या जाल में फंस गया था पतीग जब बूधा बाग अपने को वनसीन बताकर अपने को मतलब की अच्छा साबित कर रहा था पतीग के सामने तो पतीग ने उसके जाल मे फंस गया और सोने का कंगल लेने के लिए उसके पास जाने लगा जैसे ही मतलब कीचर मतलब की पार करकर जा रहा था तो कीचर में ही पतिक फंस गया और जब कीचर में पतिक फंस गया तो बुड़ा बाग हामला कर दिया वो तो मतलब की इसको खाने के लिए ही मतलब की अपने जालो में फञसा रहा था ठीक है लेकिन ये पतीक फञस गया बुड़े बाग के जालो में और मारा गया अपना जान भी कमा दिया ठीक है तो या तब इसका इंसर खान मर होगा ग्यारक अंसर गनव का बंद इस्तरी के आभुसन के समान होता है अंसर क्या होगा आपका गनवर होगा ठीक है बहुत ही important questions ठीक है अगला प्रसन देखे इस चेप्टर का 12 नमर प्रसन है 12 नमर प्रसन है चात्रो बाग को किसने दान करने का उपदेश दिया था बाग को किसने अपने जालों में फसा रहा था तो उस समय बोल रहा था कि मैं इवास्ता में बहुत सारे जानवरों को मार का खाया हूँ इसलिए मैं अपने पापों से मुक्ति करना चाहता हूँ मुझे ये सब बाते एक धार्मिक ब्यक्ति ने बताया और उसी के तहत मैं मतलब कि अपने धार्मिक ब्यक्ति ने कहा था पतलों कहा था कि नहीं बलकि वह बुढ़ा बाग अपने जालों में फसा रहा था जूट बोलकर पती के सामने जूट बोलकर अपने जालों में फसा रहा था था तो यहां पर उसके अंसार आपका अंसर गार नमर और ठीक है आप इस कहानी को ताआ कि बाग कहिसा था तो बाग कहिसा था बुढया ता वन्स पी था नक सम्हिन भी था ठीक है ते अंसर क्या हह ऊगा तो लोब पाप का कारण होता है लोब क्या होता है लोब यहन कि लालच पाप का कारण होता है इसलिए आप लालच मत कीज़े ठीक है क्योंकि पति के लालच के कारण ही तो मारा गया था जब बूढ़ा बाग अपने जालों में फसा रहा था कि है पति को इस सोने का कंगन को ले लो लेकिन पती यह नहीं सोच रहा था कि बुड़ा बाग की इतनी सारे दिनों से भूखा प्यासा था और तुमको खाने के लिए ही वह मतलगी अपने जालों में फसा रहा था ठीक है तो बहुत ही मैदार कहान यह ठीक है तो दोस्तों कैसा लगा यह वीडियो हमें कमेंट सेक्श कर दोस्तों कैसा कर दोस्तों भूणी ऑदियो हमें नहीं साथ इतनी वाज़ियो हमें कि उता घ्छ खानाने कर दोस्तों के दोस्तों कि ध 휩alinी है